नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनीशा आपके साथ मेरे चैनल पर आप सभी का सागत है देखिए आज काल पैरेंट्स जो हैं बच्चे की कर्सिव रैटिंग को लेकर के बहुत टेंशन में रहते हैं क्योंकि कर्सिव रैटिंग जो होती है सिंपिल ABCD से थोड़ा सा डिफिकल्ट होती है क्योंकि उसमें थोड़ा सा घुमाओ आता है थोड़ा से कर्स कितरे लैटर लिखने पड़ते हैं इसलिए ये बच्चों के लिए थोड़ी सी difficult होती है और उन्हें थोड़ा देर से समझ में आता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको step by step बताऊंगी कि आपको बच्चे को कैसे cursive writing सिखाना है तो सबसे पहले मैं आपको small ABCD cursive में लिखना बताऊंगी क्योंकि small ABCD जो होती capital ABCD के comparison में थोड़ी difficult होती है अगर बच्चे को small ABCD cursive में लिखना आ जाएगा तो उसको capital ABCD भी लिखना आसानी से समझ में आ जाएगा कि उसे कैसे capital ABCD cursive में लिखना है तो आएए वीडियो को start करते हैं small ABCD start करने से पहले आपको बच्चे को कुछ curve बनाना सिखाना होगा मैंने यहाँ पर कुछ patterns बनाए हुए हैं सबसे पहले बच्चे को आपको ये लिखना सिखाना होगा और आपको एक बात का ध्यान देना होगा कि बच्चे को अपना हाथ cursive writing में नहीं उठाना है केवल fingers की movement करानी है कम से कम बच्चे को आप ये दो दिन तक practice कराईए जिससे की बच्चे की fingers की movement अच्छे से होने लगे तो ये हो गया first pattern अब second pattern है आपको बच्चे को ऐसे सिखाना होगा कि बच्चा जहे हाथ को ना उठाए केवल fingers को अपने move कराए और मिला मिला करके लिखे क्योंकि cursive writing में letters जो होते हैं एक दूसरे से जुड़े होते हैं एक दूसरे से मिले हुए होते हैं इसे अलग अलग नहीं लिखा जाता है आपको दो दिन तक कम से कम दो दो तीन तीन पेज बच्चे को इसकी practice करानी है तो ये हो गया second pattern अब मैं आपको first step बताऊंगी तो देखी इसमें मैं आपको सारी ABCD आपको बच्चे को नहीं सिखानी है कुछ letters जो सेम curve जैसे होते हैं उन्हें बच्चे को पहले सिखाना है सबसे पहले आपको बच्चे को ऐसे curve बनाना सिखाना है क्योंकि इसी curve से C बनता है इसी curve से A भी बनता है अब जैसे मैंने उपर curve बताना अभी सिखाया था सिम वैसे ही कर्व बना के बच्चे को D भी बनाना है अब इसी कर्व को बना के बच्चे को G भी बनाना है इसी कर्व से Q भी बन जाएगा तो इससे क्योंगा बच्चे को लिखने में आसानी रहेगी उसे याद भी रहेगा कि जब आप same curve वाले letter बच्चे को एक सां सिखाएंगे तो उसे ज़्यादा समझ में आएगा तो ये तो हो गया step 1 step 1 में मैंने बताया कि same curve वाले letter बच्चे को पहले सिखाना है अब ये है step 2 step 2 में भी मैं यही process लेके चल ली हूँ पहले बच्चे को आपको ये वाला curve सिखाना है इसी curve से J भी बन जाएगा और E बनाने में भी बच्चे को help मिलेगी अब इसी curve से O भी बन जाएगा तो ये हो गया step 2 step 2 में आपको बच्चे को पहले ये curve बनाना सिखाना होगा इसी curve से J भी बनेगा यही curve E बनाने में भी help करेगा R बनाने में भी इसी curve से O भी बासानी से बन जाएगा और small s भी तो ये हो गया step 2 अब step 3 में मैंने same curve वाले letter लिये हैं देखिए L में भी इस curve से बन रहा है और L की तरह B भी पहले starting में इस तरह बनेगा तो मैं आपको बना के दिखाती हूँ देखिए ये small l हो गया small l की ही तरह देखिए B भी बनेगा और small f की ही तरह और small b की तरह ही small f भी बनेगा तो आपको बच्चे को same curve वाले letter पहले सिखाने होंगे इससे क्या होगा कि बच्चा जो है confused नहीं होगा जब बच्चा को t बनाना होगा तो आप उसे अच्छे से बताईएगा कि t बनाने के बाद ही उपर उसे ये sleeping line ग्रॉख करनी है बच्चो के सिखाने का एक सबसे best तरीका ये भी है कि पहले आप खुद अच्छे से cursive writing लिखना सीख लीजे अगर आपको अच्छे से नहीं आता है क्योंकि पहले time है cursive writing कई school में नहीं चलती थी और इतनी जल्दी छोटे class में सिखाई भी नहीं जाती थी तो इसलिए पहले आप अच्छे से लिखना सीखे फिर अपने बच्चे को लखना सिखाईए तो ये हो गया step 3 इसमे मैंने same curve वाले letter लिये हैं जैसे L, B, F, H, K, T अब आगया step 4 step 4 में भी मैंने same curve वाले letter लिये हैं N फिर N की इतरे देखिए M भी बनेगा U थोड़ा सा different है N में भी ऐसे curve ले जाना है और M में भी ऐसे curve ले करके जाना है अब U और V सेम है U, V, W एक जैसे letter है इसलिए मैंने इन letters को एक सांथ रखा इस step से अगर आप बच्चे को सिखाएंगी तो आप देखेंगे कि बच्चा जो है बहुत जल्दी cursive में small letters लिखना सीख जाएगा देखें कुछ बच्चों की capacity जो है अलग-अलग होती कुछ बच्चों को देर से समझ में आता है कुछ बच्चों को जल्दी समझ में आ जाता है इससे आपको patience रखने की बहुत जादा जरूरत है तो ये हो गया step 4 अब last step है ये मेरा step 5 इसमें मैं ये कर्व बनाना सिखाऊंगी और इसी कर्व की तरह ही x बनेगा और थोड़ा small z बनाने में भी help मिलेगी तो पहले आप बच्चे को ऐसे कर्व बनाना सिखाईए ये थोड़ा-थोड़ा small x की तरह लग रहा है उसके बाद आप बच्चे को ऐसे small x बनाना सिखाईए और ये है small z तो ये हो गया मेरा last step step 5 अब आपको बच्चे को पूरी ABCD एक साथ लिखनी सिखानी होगी तो यहाँ पर मैं पूरी ABCD लिखूंगी A से लेकर Z तक A I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T आप T में बच्चे को जरूर बताएगा कि T पूरा बना के फिर बच्चे को ये sleeping line खीचनी है या draw करनी है U, V, W, X, Y, Z तो ये हो गया A से लेकर Z तक पूरी small ABCD करसेव में तो आपको step by step बच्चे को सिखाना है अगर आप इन steps को follow करेंगे तो आपको और आपके बच्चे की बहुत ज़्यादा help होगी और बच्चे को समझ में भी आएगा तो इन steps को जरूर याद रखिएगा उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे like करिए subscribe करना बिल्कुल भी न भूलिए और subscribe करने के बाद bell icon को जरूर प्रेस करिएगा जिससे कि आप मेरी सारी वीडियो का notification आपको मिलता रहे और आप मेरी सारी वीडियो से update रहे अगर आपका कोई suggestion है तो मुझे comment box में जरूर लिखिएगा और इसे share भी करिए जिससे की दूसरे parents के भी help हो और वो भी अपने बच्चों को अच्छे से सिखा पाए Thank you, thanks for watching